पुंछ में आतंकी हमले के बाद jammu kashmir के पूर्व मुख्यमंत्री और पी डी पी अध्यक्ष mehbooba mufti ने केंद्र सरकार पर हमला बोला। mehbooba mufti ने कहा कि अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटाने के बावजूद कश्मीर में आतंकी घटनाएं जारी हैं।
बहुत ही ज़्यादा पुरअमन लोग हैं, अमन पसंद लोग हैं और आज पिछले कई साल से, पिछले दो तीन साल से हम देख रहे हैं कि वहाँ भी जो मिलिटेंसी का वहाँ नामो निशान नहीं था, आज मिलिटेंसी वहाँ भी है। हालांकि लोकल उसमें कोई इन्वॉल्व नहीं है। आज तक जितने भी लोग पकड़े गए या कोई मारा भी गया, ख़ास तो लोग मारे नहीं गए, पर जितने भी मारे गए हैं वो बाहर के लोग थे। तो ऐसे में मेरा ये कहना है कि बी जे पी का ये जो दावा है, ये जो डंडोरा रोज़ रोज़ वो पीटती है कि हमने jammu kashmir में सब कुछ ठीक ठाक कर दिया है, jammu kashmir को एक खुली जेल तक के में तब्दील करने के बावजूद आज राजौरी पुंछ में पिछले तीन साल से आपने देखा, जवान से लेके मेजर हो, कैप्टन हो, कर्नल हो या उससे भी ऊंचा कोई अफसर हो, वो जाँ बहक हुए हैं। कहने का मकसद है कि ये कैसा कैसा खुशहाल कश्मीर है, ये कैसा नया कश्मीर है जहाँ पर ना तो आपका आर्मी वाला ही सुरक्षित है और ना यहाँ के लोग सुरक्षित हैं। इतना उसको जेल में कन्वर्ट करने के बावजूद भी इतने दिलदोज हादसात हो रहे हैं।
mehbooba mufti भले ही आतंकी वारदातों के लिए केंद्र सरकार पर निशाना साध रही हैं, लेकिन आंकड़े बताते हैं कि कश्मीर में अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटने के बाद आतंकी घटनाओं में तेजी से कमी आई है। उसके कुछ आंकड़े आपको दिखा रहे हैं। केंद्रीय गृह मंत्रालय के मुताबिक इकतीस जुलाई दो हज़ार तेईस तक कश्मीर घाटी में तीस आतंकी घटनाएं हुई। इन आतंकी हमलों में दस लोगों की जान गई, जबकि सुरक्षा बलों के ग्यारह जवान शहीद हुए। इसी तरह साल दो हज़ार बाईस में एक सौ पच्चीस आतंकी वारदातें हुई, इसमें छब्बीस नागरिकों ने जान गंवाई, वहीं बत्तीस जवान शहीद हुए। साल दो हज़ार इक्कीस में एक सौ उनतीस आतंकी हमले हुए, जिसमें सैंतीस आम लोग मारे गए, जबकि बयालीस जवान शहीद हुए। साल दो हज़ार बीस में एक सौ छब्बीस आतंकी वारदातों में बत्तीस लोगों की मौत हुई और तिरसठ जवान शहीद हुए। दो हज़ार उन्नीस में एक सौ तिरपन आतंकी वारदातों में उनतीस आम लोगों ने जान गंवाई, वहीं अस्सी जवानों ने देश की रक्षा करते हुए अपने प्राणों की आहुति दी, जबकि तीन सौ सत्तर हटने के बाद पहले साल दो हज़ार अठारह में दो सौ अट्ठाईस आतंकी हमलों में चालीस लोगों की जान गई है, जबकि इक्यानवे जवान शहीद हुए हैं। कश्मीर की तस्वीर बदल रही है और बहुत हद तक बदल गई है। केंद्र में मोदी की सरकार है, अलगाववादियों और आतंकवादियों के साथ जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी है। कोई बातचीत नहीं होगी, कोई चर्चा नहीं होगी।
आज अगर jammu kashmir में आतंकी हमलों में एक जवान शहीद होता है तो उसके बदले पांच से छह आतंकियों को ढेर भी किया जाता है। आंकड़े आपके सामने हैं। पिछले दस साल में यानी कि दो हज़ार तेरह से लेकर दो हज़ार बाईस तक की अगर हम बात करें तो कश्मीर घाटी में छह सौ आठ जवान शहीद हुए थे, लेकिन इसके बाद सेना की जवाबी कार्रवाई में एक हज़ार छह सौ सैंतीस आतंकियों को अलग अलग मौके पर ढेर किया गया। अब मैं आपको पिछले चार साल के आंकड़े दिखाती हूं, जिन्हें देखने के बाद आपको ये समझ में आएगा कि कश्मीर में कैसे आतंकवादियों से निपटा जा रहा है, कैसे एक के बदले पांच गुना आतंकियों को ढेर किया जा रहा है। पिछले साल आतंकी हमलों में बत्तीस जवान शहीद हुए थे, जबकि सेना और सुरक्षा बलों ने एक सौ बहत्तर आतंकियों को मार गिराया। इसी तरह साल दो हज़ार इक्कीस में बयालीस जवान शहीद हुए और इसके बदले एक सौ बयासी आतंकियों को मौत के घाट उतारा गया। इससे पहले दो हज़ार बीस में तिरसठ जवान शहीद हुए, दो सौ इक्कीस आतंकी मुठभेड़ में मारे गए। दो हज़ार उन्नीस में अस्सी जवान शहीद हुए। सेना ने और सुरक्षा बलों ने मिलकर एक सौ सत्तावन आतंकियों को ढेर कर दिया। आतंक के विरुद्ध जारी युद्ध का ये पैटर्न दो हज़ार तेईस में भी बरकरार है।